नमस्कार दोस्तों स्वागते आपका ऐमारेचिकेशन यूटूब चनल में राजस्तान के सभी यूआ बेरिचकार बेढ़ते हों के लिए मैखपुन सुचना राजस्तान कर्मचारी चैन बोर द्वारा शिगरलिपिक यानि इस्टेनो ग्राफर का जो नोटिपिकेशन वो जा हमने आ चुका है पदों की संक्या एज क्राइटेरिया सेलेबस नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी सब ही चीजों की हम इस वीडियो में बात करने वाले दोस्तों सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक राज्जी के अजिनस्त भी भाग तो आपकी जो पदों की संक्या देख सकते हैं टोटल चार सो चुमतर पदों पर इस भरती का नोटिफिकेशन निकाला गया है जो इस्टेनोग्राफ और भरती के हिसाब से काफी ज्यादा होते हैं काफी सफिशेंड पद इस प्यार इसके अंदर निकाले गए हैं तो हम सारी चीजों के बात कर लेते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो सासन सची वाले के पद वो इसके अंदर एक सो चोराण में पद इसमें रखे गए जो के अंदर आपके एक सो चोराण में पद इसमें रखे गए तो आगे बात कर लेते हैं ओनलाइन आवेदिन के प्रकरिया आप इसके अंदर देख सकेंगे और इसके अंदर जो एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है पदों का विवरन तो देख सकते हैं दोसों शिगर देख सकते हैं ठीके रोस्तों आगे हम बात कर लेते हैं कि इसके अंदर जो एक्जाम पैटन किस प्रकार से रहेगा सेलेबस क्या आने वाला है नेगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी और काफी समय से लगबग 5-6 महीने पहले ही आपको माध्यम से मैंने आपको यह सूचना दे दी थी कि आपका जो नोटिफिकेशन ने इस्टिनोग्राफर वर्दी को नोटिफिकेशन आपको फरवरी महा में देखने को मिलेगा वैसा ही हुआ दोस्तों आपका जो नोटिफिकेशन ने जो एमार एजुकेशन के माध्यम से जुड़े हैं वो 5-6 महीने से पहले से ही तैयारी करने लग गए होंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो ग्रेड पे क्या रहता है और आपकी इसके अंदर सेलेरी क्या रहती है तो 36 ग्रेड पे की नोकरी है दोस्तों य मिलती है नीजी साइक इस वेकेंसी के बारे में आप जानते नहीं है तो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं सारी वीडियो आपको इस वेकेंसी के माध्यम से मिल जाएगी तो अगली बात हम बात कर लेते हैं दोस्तों आयो सीमा आयो सीमा इसमें 18-40 वर्स इसके अंदर रख डिप्लूमा होना चाहिए अगली बात सबसे महतपुर्ण बात इसमें जो परिक्षा की स्कीम क्या रहने वाली है बिलकुल वीडियो स्कीम मैद कीजेगा दोस्तो इसमें स्कीम क्या रहने वाली है वो देख लीजिए शिगरलिपिक नीजी साय ग्रेंट सेकिंड पदो पर भरती है तो परिक्षा की स्कीम क्या रहने वाली है तो सबसे पहले आपका परिक्षा की स्कीम हम इसमें देख लेते हैं आपका इसके अंदर रिटन एक्जाम होने वाला है दो पेपरों में आपका रिटन एक्जाम होगा फर्स्ट पेपर आपका सुबह सेकंड पेपर आपका दिन में इसमें होगा ये इसमें भी आपको तीन गंटे मिलेंगे लगबग 100 नंबर का ये इसमें जो पेपर है वो रहने वाला है आगे हम बात करेंगे सेकंड अगर रिटन में अगर आप 40% अंक लेके आते हैं 40% का क्राइटेरिया है तो आपको इस्टेनो ग्राफर इसके टेस्ट के लिए क्वाल वीडियो है दोस्तों ध्यान से दिखिएगा इस्टेनो टेस्ट अगर आप फॉर्म भरेंगे तो इसके अंदर आपको इंग्लिश और हिंदी एक विशे का चैयन करना होगा कि अगर आप इस्टेनो टेस्ट हिंदी में देना चाते हैं तो दोस्तों फूर्म भरते समय जरू करेंगे तब आपको पता चलेगा कि आपका अगर हिंदी है और आपने गलती से जो फॉर्म भरता है उसने इंग्लिश कर दिया तो आपको बहुत बड़ा जटका इसके अंदर लगने वाला है तो दोस्तों देख सकते हैं आप सबसे पहले इस बात का फॉर्म भरते समय इस का द्यान जरूर रखेगा कि हिंदी और इंग्लिश इस्टेनोग्राफर का तो हिंदी इस्टेनोग्राफर हो चाहें इंग्लिश इस्टेनोग्राफर हो तो आपका इस्टेनोस्केल टेस्ट के अंदर होने वाला हिंदी वालों के लिए आपकी सो शब्द वर्द परती रहेगी और 60 मिनट आपको हिंदी करने के लिए मिलेंगे हिंदी करने का मतलब है दोस्तों अगर आप 10 मिनट की जो डिक्टेशन लिखते हैं उसको ट्रांस्क्रिप्शन करना पड़ता है आपको कंप्यूटर के उपर तो इंग्लिश वालों के लिए 60 मिनट मिलेंगे और की रहने वाली है अब हम पार्टी करम देख लिए दोस्तों सामानी ग्यान देनिक विग्यान और राजस्तान का सामानी ग्यान तो यह आपका पहले पेपर में सामानी विग्यान और राजस्तान का सामानी ग्यान साइथ आपका साइंस रहेगा दूसरा पेपर आपका लेंग रहने वाला है maximum marks उसके सो रहेंगे number of questions डेट सो questions पूछे जाएंगे 75 general Hindi के और 75 general English के इसके अंदर रहने वाला है दोस्तों पहले वाली वेकेंसी का जो पार्टी करमता बिल्कु सेम रहा है और हम बात करें duration paper का जो time duration क्या रहेगा तीन घंटे आपको इसके अंदर मिलेंगे और साथी साथ हम इसमें बात कर लें सबसे important बात आपकी जो negative marking है वो इसके अंदर नहीं रहने वाली जी हाँ दोस्तों बिना negative marking की यह vacancy है अगर आप इसकी तैयारी कर रहे है नीजी साहिक बनना चाते हैं वो भी सची वाले के अंदर तो आप इस vacancy की तैयारी कर सकते हैं दोस्तों इसका जो notification है अब आज जारी हो चुका है exam जल से जल्द होगा क्योंकि इस vacancy को delay नहीं करती है राजस्तान करमचरी जायन बोर्ड और इसका जो steno skill test है वो भी जल्द होने वाला है तो दोस्तों बहुत important वीडियो इसको बिलकुल skip मैट कीज़ेगा और मैंने आपको इसमें सारी details दे दिए अगर इसमें आपको कोई भी confusion है तो वीडियो के comment box में comment कीजिए और stenographer के बारे में आप और जानकारी जानना चाते हैं विभाग के बारे में और बाकी जो चीज़ें इसके अंदर रहती है stenographer कि इस परकार से सीखनी होती है क्या speed लानी होती है तो सब कुछ वीडियो आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलेगा आप चैनल पर चाहिए प्लेइलिस्ट में चाहिए rsmssb stenographer की एक नाम की प्लेइलिस्ट बनीवे उसके अंदर आपको सारी वीडियो मिल जाएंगे इसमें भी अगर आपको इस वेकेंसी के अगर आप तैयारी कर रहे तो चैनल के माध्यम से आपको वेकेंसी के तैयारी भी करवा ही जाएगी साथ ही साथ इस्टेनो भी इस्टेनो सीखने के वीडियो भी आपको मिलने वाले तो दोस्तो इस परकास से राजसान करमचारी चेन वोर्ड की तरब से एक बहुत बड़ी खुशकबरी है इस्टेनोग्राफर के जो नोटिफिकेशन है वह आज 26-24 को जारी हो चुका है तो दोस्तो अगर जानकारी अच्छी लगए तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दीजिए क्योंकि एमर एजुकेशन के माध्यम से आपको इस्टेनोग्राफर की अपडेट सबसे पहले मिलती है पहले भी मैंने आपको बताया विडियो में कि जो इसके लिब्गांे के सामने फेर नोटिफिकेशन है और दोस्तो इस प्रकार सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए जन्यवाद Challenge